डिस्क्लेमर तो हम इस वीडियो के माध्यम से किसी भी सेक्सी गती वीडियो का समर्तन नहीं करतें और अगर आप एक अडल्टो तो इस वीडियो को देखे अन्यता आपकी होर्मोंस की तीवरता भी बढ़ सकती जिसे नहीं अंतिरित करने के लिए आपको नजदीक पॉन साइट पर जाकर हिलाने भी परसकता है तो चलिए करते हैं एक्सप्लेंग तो आज हम बात करने वाले 1975 की सबसे कॉंटोवर्शनल मूवी सालों के बारे में जिसे मोर देन 10 कंट्रीस में बेन किया हुआ है जो की एक दांते डिवाइन कोमेडी पॉइंप पर आधारी थे तो इस मूवी को बेसिकली चार बागों में डिवाइड किया गया है परन्तु मुझे भी नहीं पता ये क्यों किया गया है तो उसे मारो गोली हम तो अपनी स्टोरी पर आते हैं तो मैं आपको बताता चलू कि 1944 में World War II के बाद इनको इटली पर हकुमत मिली थी जिसके बाद हमें दिखाये जाता है कि ये कैसे spiritual को निभाने के लिए एक दूसरे के कन्याओं से ब्याकर लेते हैं फिर हम इन चारो गांडूओं को एक बुक में साइन करते हुए देखते हैं जिसके अनुसरी ये इतने बुरे कान करेंगे कि इनके बाब भी उपपर से इनको गालिया बख रहे हुए क्योंकि इनका मानना था कि अगर ये ऐसा करेंगे तो ये डेविल के और करीब जा सकते हैं और ये इनका मोटिव भी था अरे मरुचूतिया हुए ऐसा भी कभी होता है क्या जिसे निबाने के लिए अपने गार्ड्स के मदद से चाह जवान लोंडों को डूनते हैं उसके बाद ये इने अपनी सेकुरिटी में रिक्रूट कर लेते हैं और फिर ये नो लड़कों को पगड़ के लाते हैं जिसके बाद उन चार बड़ों के सिकुरिटी गार्ड भी इनका पीछा कलने लगते हैं और यहाँ पर ईवा की मां समझ जाती है कि वो इनसे नहीं बचने पाले है और दोनों मन्नी की कोशिश करने लगते हैं जहाँ पर उसकी मां तो मर जाती है लिकन वो लोग ईवा के पकड़ के उसे बचा लेते हैं और इस तरीके से अब उसके मेंशन में आठ लड़कियों और नो लड़किया बची हुई थी तो इस तरीके से इस संसकाली मुवी का पहला पार्ट खतम हो जाता है और चलिए आप सेकंड पार्ट की मां किया करते हैं यानि की सरकल ओफ मैनियक और ये पार्ट भी दान्ति देवाइन पोईम पर आधा रहीते हैं ताकि इन कहानियों को सुनकर वो गुलाम आपस में मास्टर बैट करने लगे और फिर हमें पता चलता है कि ये चारों बैटी चोत खुद तो कानून नहीं मानते हैं और ये इन 17 गुलामों के लिए कानून बना रहे हैं जिसके अकोडिंग कोई भी गुलाम अपने जिसे लिंग या विप्रिल लिंग के साथ कुलुँगलु नहीं कर सकता और इस दोरान इन सबी गुलामों को नेगेड़ी रहना पड़ेगा और ना ही ये बगवान का नाम ले सकते हैं ना ही कुछ गलती कर सकते हैं फिर प्रोस्टिटूट अपने जीवन के सारे कस्टमरों के बारे में इनको बताने लगती है जिससे गुलामों को बलाई गंटा फरक ना पड़ा हो लिकान वो चारो बड़े उत्ते जना से भर जाते हैं और किसी भी मेल या फिमेल गुलाम को समय समय पर खुराग देने के लिए कमरे में भी ले जाते हैं और फिर इस प्रोस्टिटूट की कहानी से मॉटिवेट होके वो मजिस्टेट एक लड़की को मास्टरबेशन करने के लिए बोलता है और क्योंकि वो लड़की बहुती ज़्यादा छोटी होती है तो उसे पता ही नहीं होता के मास्टरबेशन होता क्या है और मनी मन उसे डोग बोलने लगती है और इन सब से तंगा कर वो किसी तरीके से वहाँ से निकल कर भागने लगती है फिर मजिस्टेर के साथ-साथ कुछ गार्ड्स भी उसका पीचा कनने लगते हैं और गार्ड्स आगे जाके उससे पकड़ भी लेते हैं और अब वो उसके साथ क्या करेंगे या हमें आगे पता चलेगा फिर हम सबी को एक रूम में खाना काते हुए देखते हैं फिर एक गाड एक लड़कियों नीचे पड़ी हुई रिंग उठाने के लिए बोलता है और इसी बात का फाइदा उठाकर वो अपना सामान उसकी चीजोरी मरग देता है और इस परकिरिया को देखकर पता नहीं उस बड़वो क्या ही चुल मस्ती है कि वो अपने दोनों से ले जाकर उस आदमी को दे देता है और बोलता है इसे भी काटो यानि कि समझे रहो ना ये ऐसे वेशी दरिंदे जिनको कोई भी चलेगा भले ही वो मैल हो या फीमेल हो इसके बाद वो चारो प्रस्टिटूट उन चारो बढ़वों से कहती है कि इने मास्टर बेट करने के परकिरिया हमें सिकानी ही होगी क्योंकि हम तो पेदाईसी टीचर हैं और फिर वो एक डमी लेकर आकर फीमेल गुलामों को उनका हिलाने के लिए बोलती और फिर हम उसी लड़की को देखते हैं जिसे मेजिस्टेट में मास्टर बेट करने के लिए बोला था और उसके भाग जाने के बाद गार्स ने उसे पकड़ लिया था और फिर हम उस लड़की की डेट बोडी को देखते हैं जिसे उन लोगों ने गलाराट कर मार दिया था और वो सभी गुलामों को वोनिंग भी देते हैं कि अगर किसी ने भी यहां से बागने की कोशी करी तो उसका भी हशर यही होगा और फिर हम वेजिस्ट्रेट को देखते हैं जो कि अपने कूलों को चेहर पे से उठा लेता है और बोलता है कि अब हमें इसमें से एक मेल और फिमेल को चूज करके उनका ब्याकराना चाहिए फिर वो इन दोनों का शुपमंगल विवा कर देते हैं और उसके बाद उन दोनों को आपस में गुलुगुलु करने के लिए एक रूम में छोड़ देते हैं और जब वो दोनों इस बात को मानकर गुलुगुलु करने लगते हैं तो पीचे से तो उन चार बड़ों मेंसे दो बड़ों से रहा नहीं जाता और वो वहाँ पार आकर उन दोनों को रोग देते हैं जिसकी बज़े से उसके मुँँ मेंसे भी बलेड आने लग जाता है अब हम करते हैं इसके थर्ड पार्ट को एक्सप्लेइन जिसका नाम तर शर्कल ओफ शेट तो ये वाला पार्ट काफी ज़्यादा डिस्कुस्टिंग हो सकता है और अगर आप कमज़द दिल वाले हो तो आ अपनी माँ को ही मानना पड़ा ता जिस पर मजिस्टेट बढ़वा अपनी अपाईज बुद्धी से बोलने लगता है कि सेक्रिफाइस तो देना ही पड़ता है एवन लोग बेवकूफ है जो कि माँ कोई सब कुछ अपना मानते है फिर इवा जिसकी माने मुवी के स्टार् और अब कुछ साया मजिस्टेट अपना पजामा खोल के वहीं पर सबके सामने शिट कर देता है और अब वो इवा को उसे खाने के लिए बोलता है और मजबूरन इवा को ये डिसकस्टिंग चीज कंदी ही पड़ती है और इस सीन को देखकर मुझे भी दीपकलाल की एक जाता ताकि लाश्ट में उसे सबसे दद्धनाक मौत दी जा सके और यहां पर मैं आपको एक्स्प्लेंड नहीं का सकता कि ये कितना जादा डिसकस्टिंग ता जहां पर इन चारो बढ़वे के दिमाग में बेजा ही नहीं था और इस तरीके से अब रोजाना ये यही परोस जिंगे और इनी को खाएंगे और इस तरीके से अब ये सेकंड प्रस्टिटूट की बात से इंस्पायरो की भी किसी को पेलते या फिर कभी किसी से अपने उपर पीस कनने के लिए बोलते और एक रात ये चारो डिक्टेटर अपने सभी गुलामों की बेक देखने लगते ज तुमें इससे भी भयानक मौत देने वाले हैं इसके बाद वो चारो बढ़वे चूती अपनती का प्रदर्शन करते हुए अपने गाड्स या फिर गुलामों से महरिज कर लेते हैं और फिर एक गुलाम एक डिक्टेटर को बताता है कि इस मेंशन में तुमारे रूल्स को त साथ सोता है और वहां जाकर चारो डिक्टेटर उसे पकड़ लेते हैं फिर वो चारो शूट करके उस गुलाम को भी माद देते हैं और उस नोकरानी को भी और अब वो चारो भढ़वे बचे हुए सभी गुलामों को एक शिट से बहुए टब में बिठा देते हैं और यहीं जो चार गार्ड अपोइंट किये तो उनमें से दो गार्ड हमेशा उस चेयर पर बेटे हुए डिक्टेटर को प्रोटेक्ट करने के लिए और बाकी दो बचे गार्ड उन बाहर वाले तीनों डिक्टेटरों के साथ उन गुलामों को टोचर करेंगे। फिर फर्श्ट डिक्ट जाने के बाद सेकिंड डिक्टेटर उस चेयर पर आके बेटता है और बाकी तीन गुलामों को टोचर करने लगते हैं जहांपर वो डिक्टेटर्स मेल के पैनिस को काड़ देते हैं फिमेल के ब्रेस्ट को काड़ देते हैं किसी की आँक निकाल देते हैं और किसी की जबान क इसा करते करते अब लाश डिक्टेटर आकर चेयर पर बेड़ता है और अब वो तीनो डिक्टेटर जो की मैदान में थे एक एक करके सबी गुलामों को मार देते और अपना चूतिया पर भरा डांस करने लगते और फिर हम दो गार्ट्स जो की मेंशन के अंदर थे उनको डांस में जाना ही पड़ेगा